नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Sub Inspector समेत कई पदों के परीक्षा के लिए admit card जारी। बिजली कंपनी में भर्ती का सोशल मीडिया पर फर्जी विज्ञापन जारी। बिहार के इन शिक्षकों की जा सकती है नौकरी। बिहार को मिलेगा एक और मेडिकल कॉलेज, इस दिन सीएम नीतीश करेंगे उद्घाटन। अफगानिस्तान के खिलाफ ओपनिंग करने के लिए राहुल द्रविड़ ने लिया इन दो खिलाड़ियों का नाम। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Sub Inspector समेत कई पदों के परीक्षा के लिए admit card जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिनके द्वारा Bihar Police अधीनस्थ सेवा आयोग के द्वारा मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग के उप निरीक्षक निषेध के पद और सतर्कता विभाग में पुलिस उप निरीक्षक सतर्कता के पद के लिए ली जाने वाली प्रारंभिक परीक्षा में शामिल होने वाले हैं, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि BPSSC की ओर से इस परीक्षा को लेकर admit card जारी कर दिया गया है, जिससे उम्मीदवार BPSSC की आधिकारिक वेबसाइट bpssc.bih.nic.in पर जाकर अपने पंजीकरण आईडी, मोबाइल नंबर और जन्म तिथि की मदद से डाउनलोड कर सकते हैं। वहीं बता दें कि आयोग की ओर से रोल नंबर के अनुसार परीक्षा केंद्रों के नामों का उल्लेख करते हुए एक सूची भी प्रकाशित की गई है। बिजली कंपनी के कामगारों के मानदेय में भारी वृद्धि। बिजली कंपनी के कामगारों के मानदेय में वृद्धि हो सके, इसके लिए बिजली कंपनी के द्वारा अधिकारियों की टीम गठित की गई है। बता दें कि अगर कंपनी के नियमों का सही ढंग से पालन किया गया तो कामगारों को अभी की तुलना में 26% से अधिक मानदेय मिल सकता है, जिससे कि 12,000 से अधिक तकनीकी कामगारों को लाभ मिलेगा। मालूम हो कि वर्ष 2013 से ही ये सभी कर्मी आउटसोर्सिंग एजेंसी के माध्यम से काम कर रहे हैं। इसके लिए हर एक डिवीजन के लिए एजेंसी तय की गई है। वहीं श्रम संसाधन विभाग की ओर से साल में दो बार न्यूनतम मानदेय में वृद्धि की जाती है। यही वृद्धि इन तकनीकी कामगारों पर लागू होती है। उस हिसाब से इन तकनीकी कामगारों को अभी हर महीने लगभग 12 से 15 हजार के बीच मानदेय मिल रहा है। BPSC का फर्जी शिक्षक गिरफ्तार, मास्टरमाइंड भी पकड़ाया। बिहार के दरभंगा में शिक्षा विभाग के निर्देश के आधार पर BPSC के पास शिक्षकों का बायोमेट्रिक सत्यापन का कार्य चल रहा है। इसी जांच के क्रम में एक फर्जी शिक्षक पकड़ा गया है। बता दें कि बेहरी प्रखंड अंतर्गत चयनित विद्यालय में अध्यापकों का बायोमेट्रिक सत्यापन के दौरान देवेंद्र कुमार महतो का नाम के एक फर्जी शिक्षक को पकड़ा गया है, जिसके द्वारा मध्य विद्यालय खराड़ी में योगदान दिया गया था। इस बारे में मौके पर तैनात प्रतिनियुक्त दंडाधिकारी शिवशंकर कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस शिक्षक का बायोमेट्रिक मिलान नहीं हो सका और न ही फोटो का मिलान हुआ, जिसके बाद इस फर्जी शिक्षक की मदद से मास्टरमाइंड की भी गिरफ्तारी कर ली गई है। वहीं इसके अलावा फर्जी शिक्षक और उसके सहयोगी के पास से तीन लाख उनतालीस हजार रुपए भी बरामद किए गए हैं। बिजली कंपनी में भर्ती का सोशल मीडिया पर फर्जी विज्ञापन जारी। इन दिनों सोशल मीडिया पर बिजली कंपनी द्वारा भर्ती निकाले जाने की खबर चल रही है, लेकिन बता दें कि यह खबर फर्जी है। इस बारे में ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव सह Bihar state power holding company के सीएमडी संजीव हंस के द्वारा इसको लेकर जानकारी दी गई है। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर बिजली कंपनी द्वारा भर्ती निकाले जाने की खबर भ्रामक है। जालसाज युवाओं के द्वारा बीएसपी एचसीएल के नाम का इस्तेमाल करके युवाओं को ठगने की कोशिश की जा रही है। कंपनी की ओर से फिलहाल किसी भी तरह की कोई भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं की गई है।
ऐसे में इस तरह की भ्रामक और तथ्यहीन खबरों से सावधान रहें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कंपनी से जुड़े किसी भी तरह की भर्ती से संबंधित जानकारी पाने के लिए B S P H C L dot C O dot in पर जा सकते हैं। मांस व अंडा की उत्पादकता के शोध के लिए बिहार में यहां खुलेगा रिसर्च सेंटर। बिहार में मांस अंडा की उपलब्धता राष्ट्रीय औसत से काफी कम होने के कारण इसकी जांच पड़ताल करने और इसमें सुधार करने के लिए बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय में रिसर्च सेंटर खोला जाने वाला है। इसको लेकर बिहार सरकार के पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के द्वारा स्वीकृति दे दी गई है। बता दें कि बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय में रिसर्च सेंटर की स्थापना पर चौबीस करोड़ इकहत्तर लाख रुपए खर्च होने वाले हैं। इसमें आउटसोर्सिंग के माध्यम से चौबीस कर्मी भी बहाल किए जाएंगे। बता दें कि बिहार में शून्य दशमलव तीन नौ टन मिलियन मांस का उत्पादन हो रहा है। वहीं बिहार में अभी प्रति व्यक्ति तीन दशमलव दो किलोग्राम मांस ही उपलब्ध है। इसके अलावा बिहार में एक दशमलव छह पांच करोड़ पोल्ट्री है, जो राष्ट्रीय औसत की मात्रा एक दशमलव नौ चार फीसदी ही है। बिहार में अभी राष्ट्रीय उत्पादन का मात्र दो दशमलव चार फीसदी अंडा का ही उत्पादन हो रहा है। बिहार के तापमान में दो से चार डिग्री की आएगी कमी। बिहार में ठंड का कहर जारी है। ऐसे में मौसम को लेकर मौसम विभाग के द्वारा येलो अलर्ट जारी किया गया है, जिसके तहत पछुआ हवा की वजह से आने वाले 48 घंटों में राज्य के तापमान में और गिरावट आएगी, जिससे कि तापमान में दो से चार डिग्री की कमी आ सकती है। ऐसे में लोगों को ठंड और कोहरे का सामना करना पड़ेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार की राजधानी पटना में अगले दो से तीन दिनों तक के लिए तापमान में कमी होने से ठंड बढ़ेगी। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में पछुआ और उत्तर पछुआ का असर आने वाले समय में और भी बढ़ेगा, जिस वजह से पारा चार डिग्री सेल्सियस तक कम हो सकता है। वहीं सबके अलावा राज्य के कई जिलों में शीतलहर और कोल्ड डे को देखते हुए प्रशासन के द्वारा स्कूलों के समय में भी बदलाव कर दिए गए हैं। बिहार के इन शिक्षकों की जा सकती है नौकरी। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक के द्वारा प्रथम चरण की शिक्षक बहाली में नियुक्ति पत्र ले चुके वैसे शिक्षकों के खिलाफ एक आदेश जारी करते हुए एक सप्ताह का अल्टीमेटम देते हुए कहा गया है कि जिन भी शिक्षकों के द्वारा अब तक स्कूलों में योगदान नहीं दिया गया है, ऐसे शिक्षकों के खिलाफ विभाग की ओर से जल्द कार्रवाई की जाएगी। इसलिए ये सभी शिक्षक विभाग के द्वारा दिए गए अल्टीमेटम के अंतर्गत अपने स्कूलों में योगदान दे। अगर ऐसा नहीं होता है तो शिक्षकों का नियुक्ति पत्र रद्द कर दिया जाएगा। दरअसल बिहार के बक्सर में प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों के निन्यानवे अध्यापकों के द्वारा नियुक्ति पत्र लेने के बावजूद अब तक स्कूलों में योगदान नहीं दिया गया है। बिहार को मिलेगा एक और मेडिकल कॉलेज, इस दिन सीएम नीतीश करेंगे उद्घाटन। बहुत जल्दी बिहार को एक और मेडिकल कॉलेज की सौगात मिलने वाली है। बता दें कि इस बारे में बिहार सरकार में वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इक्कीस जनवरी 2024 को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव के द्वारा सराय रंजन प्रखंड के नरघोघी में बनकर तैयार श्रीराम जानकी मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन किया जाने वाला है और साथ ही इस दिन से ओपीडी सेवा की भी शुरुआत हो जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वित्त मंत्री के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मेडिकल कॉलेज अस्पताल में 500 बेड पर इलाज की सुविधा प्राप्त होगी। वहीं 100 सीटों पर एमबीबीएस में भी दाखिला होगा। मालूम हो कि उद्घाटन समारोह को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है।
पटना तारामंडल में देख सकेंगे ये चार फिल्म। बिहार की राजधानी पटना में स्थित तारामंडल के सौंदर्यीकरण का काम जोरों शोरों से किया जा रहा है। बता दें कि तारामंडल में एक साथ 200 लोग बैठकर 3D और 2D show देख सकेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विभाग की ओर से 3D और 2D show में लोगों को दिखाने के लिए चार फिल्मों का चयन किया गया है, जिसमें asteroid mission, we are stars, Voyager mission और स्पेस नेक्स्ट फिल्म के नाम शामिल है। अगर इस फिल्म की कहानी की बात करें तो एस्ट्रॉय मिशन में क्षुद्र ग्रह की बनावट और मानव जाति पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है, इसकी जानकारी दी गई है। वहीं we are stars में तारों का उद्भव और विकास और तारों के अंदरूनी स्ट्रक्चर के बारे में दिखाया जाएगा। वहीं वोयागर मिशन में वोयागर मिशन के बारे में विस्तृत जानकारी और बृहस्पति और शनि ग्रह की रोमांचक तस्वीर दिखाई जाएगी और स्पेस नेक्स्ट में स्पेस जर्नी के बारे में दर्शकों को विस्तार से बताया जाएगा। आवास सहायक का काम कराने के बदले पैसे मांगने का वीडियो वायरल। राज्य के सभी वर्ग के नागरिकों के लिए आवास सुविधा उपलब्ध करवाई जा सके, इसको लेकर बिहार सरकार के द्वारा बिहार मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत एक लाख बीस हजार रुपए तक की सहायता प्रदान की जाती है, लेकिन आए दिन इस योजना में घोटाला और घूसखोरी का मामला सामने आते रहता है। इसी कड़ी में अब एक ताजा मामला मुजफ्फरपुर से निकलकर सामने आया है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। इस वीडियो में दावा किया गया है कि मुजफ्फरपुर जिले के साहिबगंज प्रखंड के अहियापुर पंचायत में आवास सहायक विवेश कुमार के द्वारा एक महिला से इस योजना को लेकर रिश्वत लेने का काम किया जा रहा है। हालांकि इस वीडियो की सटीकता को लेकर Bihari news की ओर से किसी तरह की कोई पुष्टि नहीं की जाती है। Gandhi Maidan में गणतंत्र दिवस को लेकर परेड का रिहर्सल शुरू। बिहार की राजधानी पटना में स्थित Gandhi Maidan में गणतंत्र दिवस को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें कि परेड की रिहर्सल की शुरुआत आज सुबह नौ बजे से हुई है, जिसमें कुल सत्रह टुकड़ियां शामिल हुई, जिसमें आईटीबीपी, एसएसबी, बीएसपी, जिला सशस्त्र पुलिस बल, महिला व पुरुष battalion, scout and guide, dog squad सहित कई टुकड़ी शामिल है। ऐसे में इस रिहर्सल को लेकर Gandhi Maidan को पच्चीस जनवरी दो हजार चौबीस तक के लिए आम लोगों के लिए बंद कर दिया गया है। वहीं परेड की अंतिम रिहर्सल चौबीस जनवरी दो हजार चौबीस को की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस रिहर्सल में बच्चे भी शामिल हैं जो बिहार के सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं और एनसीसी या फिर यूथ और इको क्लब में शामिल हैं। राबड़ी आवास में दही चूड़ा भोज जुटेंगे राज्य भर के तमाम दिग्गज। चौदह और पंद्रह जनवरी को मकर संक्रांति के अवसर पर आरजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद एवं बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के सरकारी आवास पर दही चूड़ा भोज का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें महागठबंधन सहित सभी दलों के नेता व कार्यकर्ता शामिल होंगे। बता दें कि इस बारे में पार्टी की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार इस दौरान सभी नेताओं कार्यकर्ताओं के स्वागत में खुद उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव, मंत्री तेज प्रताप यादव समेत परिवार के अन्य लोग मौजूद रहेंगे। बता दें कि राजद की तरफ से इस बार मकर संक्रांति पर दही चूड़ा भोज का आयोजन करने का निर्णय आधिकारिक तौर पर कर लिया गया है। वहीं राजद प्रदेश कार्यालय में पार्टी की ओर से मकर संक्रांति पर दही चूड़ा भोज के आयोजन पर विचार करने के लिए एक बैठक आयोजित की गई है।
जीतन राम मांझी ने किया दावा, इस दिन सीएम नीतीश मार सकते हैं पलटी। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के संरक्षक जीतन राम मांझी के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर लगातार हमला बोला जा रहा है। इसी कड़ी में अब उन्होंने एक बार फिर से गया में पत्रकारों से बात करते हुए सीएम नीतीश पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि 14 जनवरी खरमास के बाद परिस्थिति के अनुसार नीतीश कुमार पलटी मार देंगे। नीतीश कुमार पहले एनडीए का हिस्सा थे, फिर बहाना बनाकर महागठबंधन में आ गए तो Tejashwi यादव पर चार्जशीट होने पर उन्हें स्थिति स्पष्ट करने के लिए कहा और नहीं हुआ तो फिर वे एनडीए के साथ आ गए। आज भी वही स्थिति है। Tejashwi यादव सहित उनके परिवार पर चार्जशीट की बातें सामने आई है। उधर लालू प्रसाद यादव का दबाव है और आरजेडी के लोगों का भी है कि नीतीश कुमार Tejashwi को सत्ता सौंपेंगे, लेकिन नीतीश कुमार किसी भी परिस्थिति में अपना सीएम पद छोड़ने वाले नहीं है। तब एक विकल्प है कि 14 जनवरी के बाद या तो वह पलटी मारेंगे और एनडीए में जाना चाहेंगे, लेकिन वहां का दरवाजा उनके लिए बंद है। ऐसे में स्वतंत्र रूप से लोकसभा चुनाव लड़ने की बात कहेंगे और विधानसभा भंग कर सकते हैं। अफगानिस्तान के खिलाफ ओपनिंग करने के लिए राहुल द्रविड़ ने लिया इन दो खिलाड़ियों का नाम। आज यानी कि 11 जनवरी 2024 को शाम 7 बजे से भारत और अफगानिस्तान के बीच तीन टी ट्वेंटी सीरीज का पहला मुकाबला खेला जाने वाला है, जो कि मोहाली में होने वाला है। ऐसे में अफगानिस्तान के खिलाफ भारतीय टीम की ओर से किन खिलाड़ियों के द्वारा ओपनिंग की जाएगी, इसको लेकर भारतीय टीम के हेड कोच राहुल द्रविड़ के द्वारा अपना बयान दिया गया है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुलासा करते हुए कहा कि हम रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल के साथ ओपनिंग करेंगे। जब आपके पास इस तरह का स्क्वाड हो तो आपके पास टीम के लिए सर्वश्रेष्ठ सोचने का समय होता है। कुछ करीब नहीं, लेकिन जायसवाल ने बतौर ओपनर जो किया उससे हम खुश हैं। वो टॉप ऑर्डर में हमें बाएं हाथ का संयोजन उपलब्ध कराते हैं। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पांच चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव तीन छह रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव शून्य छह रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार पांच रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव शून्य तीन रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव सात छह रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव नौ आठ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल चौरानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, बिहार में अभी प्रति व्यक्ति कितना किलोग्राम मांस उपलब्ध है? ऑप्शन ए तीन दशमलव दो किलोग्राम, ऑप्शन बी चार दशमलव शून्य किलोग्राम, ऑप्शन सी चार दशमलव दो किलोग्राम, ऑप्शन डी पांच दशमलव दो किलोग्राम। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तीन दशमलव दो किलोग्राम। अगला सवाल, सराय रंजन प्रखंड के नरघोघी में बनकर तैयार श्री राम जानकी मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन कब होगा? ऑप्शन ए इक्कीस फरवरी, ऑप्शन बी बीस जनवरी, ऑप्शन सी इक्कीस जनवरी, ऑप्शन डी बीस फरवरी।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 21 जनवरी। अगला सवाल, भारत और अफगानिस्तान के बीच आज से कितने मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का मुकाबला खेला जाने वाला है? ऑप्शन ए छह, ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी तीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी तीन। अगला सवाल, Gandhi Maidan में गणतंत्र दिवस को लेकर परेड का रिहर्सल कब तक चलने वाला है? ऑप्शन ए 22 जनवरी, ऑप्शन बी 24 जनवरी, ऑप्शन सी 25 जनवरी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 24 जनवरी। अगला सवाल, BPSC के फर्जी शिक्षक और उसके सहयोगी के पास से कितने रुपए बरामद किए गए हैं? ऑप्शन ए तीन लाख उनतालीस हजार रुपए, ऑप्शन बी चार लाख उनतालीस हजार रुपए, ऑप्शन सी पांच लाख उनतालीस हजार रुपए, ऑप्शन डी छह लाख उनतालीस हजार रुपए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तीन लाख उनतालीस हजार रुपए। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रमन कुमार, प्रमोदित्व कुमार, मदन कुमार मोहित, ऋषिकेश शाह, चंदन कुमार, जुगेश कुमार, सत्यम कुमार मोहन, अनुपम कुमार, रविशंकर, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद शकीर हुसैन, जाफिर अंसारी, जितेंद्र ठाकुर, सदुल्लाह पलवी, अनवर करीम खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार रिश्वत लेने वाले सरकारी अधिकारियों और कर्मियों के खिलाफ सरकार की ओर से क्या-क्या कदम उठाए जाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।